हेलो गाइस, आप सभी को Talent Institute में स्वागत है। तो मैं आज फिर आप लोगों के लिए सुपर तीस हॉट सामान्य विज्ञान का महत्वपूर्ण प्रश्न लेकर आया हूं, जो कि सभी परीक्षाओं में पूछे जाते हैं और सारा ये पूछा हुआ प्रश्न है जो कि बार-बार प्रश्न ये पूछे जाते हैं। ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत मज़े आने वाले हैं आप लोगों को। और ये Part-5 है और एस थर्टी। तो चलिए हम लोग क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। तो आप लोग के स्क्रीन पे पहला प्रश्न आने वाला है कि शुष्क सेल क्या है, बताइए। चतुर्थक सेल है, प्राथमिक सेल है या द्वितीयक सेल है या इनमें से कोई नहीं, बताइए क्या, क्या आंसर हो जाएगा इसका। तो इसका आंसर हो जाएगा प्राथमिक सेल। ठीक है फ्रेंड्स, चलिए आगे चलते हैं हम लोग। दूसरा प्रश्न है, चुंबकीय क्षेत्र मापा जाता है, किससे मापा जाता है फ्रेंड्स? पायरोमीटर से, हाइड्रोमीटर से, थर्मामीटर से या फ्लक्सोमीटर से, बताइए किससे मापा जाता है ये? तो फ्लक्सोमीटर से मापा जाता है, चुंबकीय क्षेत्र मापा जाता है। ठीक है, चलिए आगे चलते हैं हम लोग। अगला प्रश्न क्या है? अगला प्रश्न है, तड़ित चालक बनाए जाते हैं, किससे बनाए जाते हैं ये? लोहे का, तांबे का, एल्यूमिनियम का या इस्पात का, किससे बनाए जाते हैं? तो ये बनाए जाते हैं तांबे का। ठीक है ना, तड़ित चालक बनाए जाते हैं तांबे का। सबसे अच्छा क्या होता है? तांबा होता है। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न देखते हैं हम लोग। भू स्थिर उपग्रह का आवर्तकाल होता है, बताइए कितना होता है? अट्ठाईस घंटे, चौबीस घंटे, छः घंटे या बारह घंटे, बोलिए कौन सा ऑप्शन हो जाएगा ये? तो ये हो जाएगा चौबीस घंटे। भू स्थिर उपग्रह का आवर्तकाल कितने का होता है? चौबीस घंटे का होता है। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। बहुत मजा आने वाला है आप लोगों को, बहुत मज़ेदार प्रश्न है। तो सबसे अधिक भेदन क्षमता किसकी होती है, बताइए? अल्फा किरणें की, बीटा किरणों की, गामा किरणों की या इनमें से कोई नहीं, बताइए इसमें से किसका सबसे अधिक भेदन क्षमता होती है? तो किसका होती है? गामा किरणों के। गामा किरण सबसे ज़्यादा भेदन करती है, कर सकती है। ओके, चलिए नेक्स्ट प्रश्न है, लिफ्ट की खोज किसने की थी, बताइए। लिफ्ट जो हम लोग कहीं भी जाते हैं तो ढूंढते हैं कि लिफ्ट कहाँ है, लिफ्ट से ही हम लोग ऊपर जाएंगे, ठीक है ना। तो लिफ्ट की खोज किसने किया था, बताइए? बेयर्ड ने, फ्रायडा ने, एडिसन ने या ओटिस ने, बताइए इसमें से कौन कौन खोज किया था? तो इसमें से लिफ्ट की खोज किया था ओटिस ने। ठीक है, जो कि आज बहुत प्रचलित हुआ है लिफ्ट। चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग।
अगला प्रश्न है, जब बर्फ पिघलती है तो इसका क्या आयतन घटता है, आयतन बढ़ता है, अपरिवर्तित रहता है या पहले बढ़ता है फिर घटता है? बताइए कौन सा ऑप्शन हो जाएगा इसका? तो इसका ऑप्शन हो जाएगा आयतन घटता है। जब बर्फ पिघलता है तो इसका आयतन क्या हो जाता है? घट जाता है। तो चलिए अगला प्रश्न देखते हैं हम लोग क्या है। अगला प्रश्न है, इलेक्ट्रॉन वोल्ट इकाई है, बताइए किसका इकाई है? ऊर्जा की, ताप की, संवेग की या वेग की? बताइए किसका ये वोल्ट इकाई, किस इलेक्ट्रॉन वोल्ट किसका इकाई है? बताइए किसका है? ऊर्जा की। किसका हो जाएगा? ऊर्जा के ये इकाई है, वोल्ट इकाई है। चलिए नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं हम लोग। उष्मा का सर्वोत्तम चालक है, उष्मा का सर्वोत्तम चालक कौन सा है? बताइए। जल, पारा, अल्कोहल या ईथर? बताइए इसमें से कौन ऑप्शन ऑप्शन होगा जो कि उष्मा का सर्वोत्तम चालक है? बताइए कौन हो जाएगा? पारा हो जाएगा। कौन सा हो जाएगा? पारा। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं, प्रश्न नंबर दस। कोबाल्ट सिक्सटी यानी कोबाल्ट साठ उत्सर्जित करता है, क्या उत्सर्जित करता है? अल्फा किरण, बीटा किरण, एक्स किरण या गामा किरण? बताइए कोबाल्ट सिक्सटी उत्सर्जित कौन क्या करता है? उत्सर्जित गामा किरणें को उत्सर्जित करता है। ठीक है फ्रेंड्स, चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। ग्यारहवां प्रश्न है, उड़ते हुए हेलीकॉप्टर में ऊर्जा होती है, बताइए उड़ता हुआ हेलीकॉप्टर में ऊर्जा कौन सी ऊर्जा होती है? तो पहला ऑप्शन है केवल स्थितिज ऊर्जा होती है, केवल गतिज ऊर्जा होती है, दोनों स्थिति दोनों स्थिति और गतिज ऊर्जा, इनमें से कोई नहीं। बताइए कौन सा ऑप्शन हो जाएगा? ये बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है, बताइए। तो ये क्या हो जाएगा? दोनों स्थिति, दोनों में होता है। ठीक है, स्थितिज ऊर्जा भी होता है और गतिज ऊर्जा दोनों होता है। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं क्या है। बहुत मजेदार प्रश्न है। वैज्ञानिक आर्किमिडीज संबंधित है, कहाँ से संबंधित है? फ्रांस से, ब्रिटेन से, जर्मनी से या ग्रीस से? बताइए कहाँ से है? ये बहुत इंपॉर्टेंट मैंने प्रश्न लेकर आया हूँ, बहुत सारा ये जगह पूछा जाता है, कभी-कभी केबीसी में भी पूछ लिया जाता है, तो आप लोग अच्छे से इसको याद रखिए। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न देख लेते हैं।
प्रकाश की गति न्यूनतम होती है किसमें होती है? वायु से गुजरने पर, कांच से गुजरने पर, जल से गुजरने पर या निर्वात से गुजरने पर। बताइए इसमें आंसर कौन होगा? वायु से गुजरने पर, कांच से गुजरने पर या जल से गुजरने पर या निर्वात से गुजरने पर। तो इसका आंसर हो जाएगा कांच से गुजरने पर प्रकाश की गति क्या हो जाती है? न्यूनतम हो जाती है। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न देखते हैं हम लोग। अगला प्रश्न चौदहवां है, स्कूटर के आविष्कारक कौन है? जो स्कूटर चलाते हैं हम लोग, बहुत पुराना हो गया है, तो इसका आविष्कारक कौन है बताइए? ब्राडसो, डैगलर, फर्मिच या आइंस्टीन। बताइए इसका आंसर कौन हो जाएगा? तो इसका आंसर हो जाएगा ब्राडसॉ, जो स्कूटर का आविष्कारक है। स्कूटर का कौन आविष्कार किए हैं? ब्राडसॉ। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। तो पंद्रहवां क्वेश्चन है, नाभिकीय रिएक्टर में ऊर्जा उत्पन्न होती है, बताइए कैसा ऊर्जा उत्पन्न होती है? नियंत्रित संलयन होता है, अनियंत्रित संलयन द्वारा, नियंत्रित विखंडन द्वारा या अनियंत्रित विखंडन द्वारा। बताइए नाभिकीय रिएक्टर में ऊर्जा उत्पन्न कैसे होती है? इनमें से कौन सा हो जाएगा आंसर फ्रेंड्स? तो इसका आंसर हो जाएगा नियंत्रित विखंडन के द्वारा क्या होता है, नाभिकीय रिएक्टर में ऊर्जा उत्पन्न होती है। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। दाब बढ़ाने पर जल का क्वथनांक क्या होता है? बढ़ता है, घटता है, पहले बढ़ता है फिर घटता है, अपरिवर्तित रहता है। बताइए दाब बढ़ाने पर जल का क्वथनांक बढ़ता है, घटता है, पहले बढ़ता है फिर घटता है, अपरिवर्तित रहता है। बताइए क्या हो जाएगा आंसर? तो आंसर हो जाता है बढ़ता है। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न देखते हैं हम लोग, सत्रहवां। वेंचुरी मीटर से क्या मापा, क्या ज्ञात करते हैं बताइए? वेंचुरी मीटर से जल का पृष्ठ तनाव, जल का आयतन, जल का घनत्व या जल के प्रवाह के दर को मापते हैं। बताइए क्या मापते हैं? तो इसको वेंचुरी मीटर से हम लोग जल के प्रवाह के नापते हैं। ठीक है ना, चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। एक लिफ्ट एक समान वेग से ऊपर जा रही है तो उसमें स्थित व्यक्ति का भार क्या हो जाएगा? बढ़ जाएगा, घट जाएगा, अपरिवर्तित रहेगा या इनमें से कोई नहीं होगा। बताइए कौन सा हो जाएगा? ये इंपॉर्टेंट प्रश्न है, फिजिक्स का ये प्रश्न है, बताइए। तो इसका आंसर हो जाएगा अपरिवर्तित रहेगा। ठीक है ना, एक लिफ्ट में समान वेग से अगर लिफ्ट जा रही है, ऊपर जा रही है, तो जो उसमें व्यक्ति है उसका क्या हो जाएगा, भार अपरिवर्तित रहेगा। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं।
पृथ्वी तल से ऊपर या नीचे जाने पर गुरुत्वीय त्वरण का मान क्या हो जाता है? बताइए। घटता जाता है, बढ़ता जाता है, अपरिवर्तित रहता है या इनमें से कोई नहीं? बताइए। पृथ्वी तल से ऊपर या नीचे जाने पर गुरुत्वीय त्वरण का मान क्या होता है? घटता जाता है। क्या होता है? ऊपर जाए चाहे नीचे जाए, गुरुत्वीय त्वरण का मान क्या हो जाता है? घटता है। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न। अतिचालक का लक्षण है, बताइए अतिचालक का लक्षण क्या है? उच्च पारगम्यता, निम्न पारगम्यता, शून्य पारगम्यता या अनंत पारगम्यता। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? अतिचालक का उच्च पारगम्यता होता है। ठीक है, अतिचालक का लक्षण क्या होता है? उच्च पारगम्यता होता है। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न को देखते हैं हम लोग। अगला प्रश्न है इक्कीसवां, ब्रह्मांड में कौन सा तत्व सर्वाधिक मात्रा में पाया जाता है? बताइए कौन सा? हाइड्रोजन, हीलियम, नाइट्रोजन या ऑक्सीजन? बताइए इसमें से कौन सबसे ज़्यादा पाया जाता है? तो सबसे ज़्यादा कि कौन सा पाया जाता है? हाइड्रोजन। ठीक है, तो चलिए अगला प्रश्न देखते हैं हम लोग, बाईसवां। यदि पृथ्वी पर वायुमंडल न होता तो दिन की अवधि क्या होती? बताइए। यदि पृथ्वी पर वायुमंडल नहीं होता, एकदम खाली रहता, कोई वायुमंडल नहीं होता, तो अवधि क्या होती पृथ्वी का? कम होती, अधिक होती, अपरिवर्तित होती या घटती या बढ़ती? दोनों होती। बताइए कौन सा होता? कम होती। अगर पृथ्वी वायुमंडल नहीं होता तो उसका अवधि का होता, दिन की अवधि का होता, कम होती। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं हम लोग। तो प्रश्न संख्या तेईस, मोमबत्ती का जलना क्या है? रासायनिक परिवर्तन, भौतिक परिवर्तन, उपयुक्त दोनों, इनमें से कोई नहीं। बताइए कौन सा ऑप्शन हो जाएगा इसमें? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत इजी भी है। बताइए कौन सा हो जाएगा? तो इसका आंसर हो जाएगा रासायनिक परिवर्तन। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं चौबीस नंबर। तो चौबीस नंबर, सोना किस अम्ल में घुल जाता है? बताइए। सोना सब कोई पहनता है, पहनने की चेष्टा करता है। बताइए, सांद्र सल्फ्यूरिक अम्ल, सांद्र नाइट्रिक अम्ल, अम्लराज या एसिटिक अम्ल में क्या हो जाता है? घुल जाता है। बताइए किसमें घुल जाता है ये? तो इसका ऑप्शन हो जाएगा अम्लराज। अम्लराज में क्या होता है? सोना घुल जाता है। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न देखते हैं।
क्वेश्चन नंबर पच्चीस, दियासलाई में प्रयुक्त होता है, जो हम लोग माचिस यूज करते हैं घर पे, इसमें क्या यूज होता है? लाल फास्फोरस, सफ़ेद फास्फोरस, सोडियम या पोटेशियम? बताइए इसमें से कौन सा यूज होता है? तो इसमें यूज होता है लाल फास्फोरस। ओके, चलिए अगला प्रश्न को देखते हैं हम लोग। तो अगला प्रश्न 26 नंबर है, नायलॉन बनाने में प्रयुक्त कच्चा पदार्थ है। बताइए नायलॉन को जब बनाते हैं तो कच्चा पदार्थ क्या है? यूरिया है, एथिलीन है कि एडिपिक अम्ल है कि फॉर्मेल्डिहाइड है? बताइए इसका आंसर क्या हो जाएगा फ्रेंड्स? तो इसका ऑप्शन हो जाएगा एडिपिक अम्ल। ठीक है, नायलॉन बनाने में प्रयुक्त कच्चा पदार्थ है एडिपिक अम्ल। ओके, चलिए अगला प्रश्न देखते हैं हम लोग। तो प्रश्न संख्या 27, पेट्रोल में बिसौला विषैला मिश्रित पदार्थ है। बताइए पेट्रोल में जो पेट्रोल सब लोग अपने अपने गाड़ियों में डालता है, तो ये कौन सा विषैला पदार्थ होता है इसमें? ब्यूटेन, टेट्राएथिल लेड, नाइट्रोविन या डीडीटी, इसमें से कौन सा होगा बताइए? तो इसका ऑप्शन हो जाएगा टेट्राएथिल लेड। ओके, चलिए ये विषैला पदार्थ होता है पेट्रोल में। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। तो अगला प्रश्न है अट्ठाईस नंबर, ड्राई क्लीन के काम आता है, क्या काम आता है ड्राई क्लीन का? नाइट्रोबेंजीन, बेंजीन, मेथिल अल्कोहल या क्लोरोबेंजीन? बताइए इसका ऑप्शन क्या हो जाएगा? क्या ड्राई क्लीन में जो ड्राई क्लीन करता है लोग कपड़े को, तो इसमें क्या यूज किया जाता है? तो बेंजीन को यूज किया जाता है। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न को देखते हैं हम लोग। तो अगला प्रश्न है, जल का शुद्धिकरण किया जाता है। बताइए जल का शुद्धिकरण किससे किया जाता है? अमोनिया द्वारा, क्लोरीन द्वारा, हाइड्रोजन द्वारा या ऑक्सीजन द्वारा? बताइए किससे किससे शुद्धिकरण किया जाता है, शुद्ध किया जाता है, पानी पीने योग्य पानी को बनाया जाता है, बताइए किससे? तो बनाया जाता है क्लोरीन द्वारा। ओके, चलिए लास्ट प्रश्न को देखते हैं क्या है। तो तीस है, दवा बनाने में काम आता है, क्या काम आता है? बेंजोइक अम्ल, नाइट्रिक अम्ल, फिक्रिक अम्ल या अम्लराज, इसमें से कौन सा यूज होता है दवा बनाने में बताइए? तो इसमें यूज होता है बेंजोइक अम्ल। ओके, तो आई होप कि आप लोगों को फ्रेंड्स बहुत पसंद आया होगा और बहुत अच्छा प्रश्न है, बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न था। ठीक है फ्रेंड्स, तो चलिए हम लोग, और अच्छा लगे तो लाइक और सब्सक्राइब कर देना आप लोग। ठीक है, तो चलिए हम लोग मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बहुत अच्छे अच्छे क्वेश्चन लेकर फिर आऊँगा मैं। ठीक है, थैंक यू फ्रेंड्स।